स्वाधत है आप सभी का ग्यापन इकेडमी के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में सो फाइनली आज के इस वीडियो में क्लास्ट विल्थ के उर्दू के चार चैप्टर चैप्टर नंबर 30, 31, 32 और 33 इन चारों चैप्टर का कम्प्रीट सल्यूशन होने वाला है यानि कि जितना भी सब्जेक्टिव कोशन आप लोग के बुक में इन सभी चैप्टर से पूछे गये हैं वो सारे सब्जेक्टिव कोशन का एंसर आज के इस वीडियो में मैं आप लोग को कम्प्रीट कराने वाली हूँ और सबसे खुशी की बात ये है कि अब आप लोग का ये जो सब्जेक्टिव कोशन का सफर है ये कम्प्रीट होने वाला है क्योंकि आज कि इस वीडियो में 33 चैप्टर तक का सारा कोशन आंसर कम्प्रीट हो जाएगा और बचा 7 चैप्टर तो इसके आगे अब मातर दो वीडियो अप्लोड होगा एक वीडियो में 4 चैप्टर और दूसरे वाले वीडियो में 3 चैप्टर कम्प्रीट 7 चैप्टर यानि कि बहुत जल्द क्लास 12 के उर्दू के सब्जेक्टिव कोशन का ये सिरीज खत्म होने वाला है तो आप लोग बिल्कुल excited हो जाईए और कहा जाता है ना कि अंत भला तो सब भला तो अंत जो है ना अच्छा से कीजिए हर एक subjective question का answer जो कि आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को complete कराने वाली हूँ तो समझकर आप लोग को complete करना है यानि कि मैं आप लोग को हर एक question का answer पढ़-पढ़के बताऊंगी तो उसको ध्यान से समझना है तो चलिए आज कि इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिल्कुल भी बीच में स्किप नहीं किजिएगा वीडियो को कम्प्री लगातार देखते चले जाएगा और समझते चले जाएगा ठीक है स्टार्टिंग में आप लोग वीडियो को लाइक करते चानल को सब्सक्राइब कर लेना है ताकि जब भी वीडियो अप्लोड हो तो आप सबसे पहले पहुंचे तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहां से स्टार्ट हो रहा है मुखतसर सवलात से यानकी शॉट टाइप क्वेशन और चैप्टर नमबर यह 30 का है यानकी 30 चैप्टर का उसके बाद सबसे पहला सवाल मुखतसर सवलात में है कि क्वारेंटीन किस शाय का नाम है जवाब में लिखा गया है अलड़ी आप लो जवाब का नाम है जहां पर प्लेग से पिड़त व्यक्तियों को रखा जाता है तो बस यही बात को आप लोगों को सजा कर लिख देना है तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि क्वारेंटीन किसी शाय का नाम नहीं था और नहीं क्वारेंटीन किसी बिमारी का नाम था बलकि क्वारेंटीन उस वसे जमीनी रखबे का नाम था जिसमें मताधी बिमारीयों के जमाने में बिमार लोगों को तंदुरुस्त अफसानों से कानूनी एतबार से अलग करके ला डालते हैं ताके बिमारी बढ़ने न पाए अगरचे क्वारेंटीन में डॉक्टर और नर्स का काफे इंतिजाम था फिर भी मरीजों के करसत से वहां आ जाने पर उनके तरफ परदन परदन तवर्ज़ा नहीं की जा सकती थी तो यह जवाब में लिख दिया गया है हलांकि टॉफ लव्स का यहां पर यूज किया गया है लेकिन आप लोग इसको अपने भाशा में आसा हो गई होती है उसको ले जाकर रखा जाता था और वहीं पर उसका इलाज होता था और जितने भी प्लेक से पीड़ बेखती थे उनको वहीं पर रखा जाता था ताकि विमारी दूसरों तक न फैले तो यह आप लोग अपने भाशा में लिख सकते हैं चली आगे बढ़ते है दूसरा सवाल है कि क्वारेंटीन ज्यादा अमवात का बास क्यों हुई यानि कि क्वारेंटीन ज्यादा मौत का कारण क्यों बनी आप लोग को बताना है देखे जवाब में लिखा गया है कि क्वारेंटीन ज्यादा अमवात का बास इसलिए हुई कि क्वारेंटीन में मुली तोर पर विमार आदमी वहां के वह भाई फिजा के जरासीम से ही हलाक हो गया और कसरत अमवात की वजह से आखरी रसूम भी क्वारेंटीन के मक्सूस तरीके पर अदा हुई तो यह हो गया एंसर ठीक है आई होप आप लोगो को इस कोशन का एंसर समझ में आ गया होगा देखे तीसरा सवाल है कि डॉक्टर प्लेग से अपनी हिफाज़त के लिए क्या करता था तो क्या करता था वो डॉक्टर प्लेग से अपनी हिफाज़त के लिए और लड़ी आप लोगो को बताई हूँ डॉक्टर प्लेग से अपनी हिफाज़त के लिए शाम को घर आने पर कारबालक साबन से हाथ धोता और जरासिम कश मरकब से घरारे करता या पेट को जला देने वाली गर्म कौफी या फिर ब्रांडी पी लेता था फिर भी डॉक्टर के दिल वा दिमाग पर प्लेग का खौफ सवार रहता था इतना सारा इंतिजाम करता था डॉक्टर हिफाज़त के लिए लेकिन फिर भी उसे प्लेग नाम के इस विमारी से उसके अंदर खौफ बना रहता था कि कई हमको भी प्लेग न हो जाए फिर भी उसके अंदर खौफ रहता था चोथा सवाल है कि बड़े पादरी लावे रिवरेंड मुंतलावे क्या कहते हैं तो बड़े पादरी लावे जो है आकसर इसाई मजभ के तबलिग के लिए कारेंटीन के इलाके में आते रहते थे वह पादरी लावे कहते थे कि खुदावंद ईसु मसी की तालिमात में से एक तालिम यह है कि बिमारी की मदद में अपनी जान तक कुर्बान कर डालो यानि कि बड़े पादरी लावे वह कहते थे कि खुदावंद ईसु मसी के तालिमात में एक एहम तालिम यह शुक्षा दी जाती है कि अगर किसी को बिमारी है तो बिमारी की मदद की जाए यान की बि करते हैं पांचवा सवाल हैं कि डॉक्टर रफ्तार सेहत का नक्सा देखकर क्यों खुश होता था तो देखिए जवाब में लिखा गया है कि वजीर बल्दियात में एक अवामी प्रोग्राम में एक पतली सी छड़ी हाथ में ली और हाजरीन को मुखातिब करते हुए उनकी त नक्षे में वह दिन भी दिखाया जब डॉक्टर के जेर निगरानी क्यों मरीज रखे गए और वह तमाम सिहत याब हो गया इसलिए डॉक्टर सिहत का नक्षा देखकर खुश होता था चलिए आगे बढ़ते हैं अगला प्रश्ण है कि जरूरत से ज्यादा ब्रांडी पीन लगा कि उस पर प्लेग की जराशिम का असर हो गया है और जल्द ही उसके गले और रानों में गिल्टिया नमुदार होंगी और बहुत सा बहुत सरासीमा और खौफ़जदा हो गया था कौन वह डॉक्टर क्योंकि कुछ दिर के लिए उससे ऐसा लगा कि नहीं मैं भी मुझ नेक्स्ट कोश्टन अब यहां से सवाल स्टार्ट हो रहा है यानिकी लॉंग आपक्र सबसे पहला सवाल है कि अपसाना खॉरी कहानी क्वारंटीन उसका खुलासा करना है इस कहानी यह पूरी कहानी क्या है आप लोग को शौर्ट कॉट में बताना है तो देख़ए जवाब किरदार डॉक्टर और भागों में भागों है जो बराबर अपने जिमेदारियों की अदाईगी के दौरान पूरे अफसाने में आमने सामने होते रहते हैं डॉक्टर एक तालिम या फता किरदार है जबकि भागों एक जाहिल और नाखवानदा किरदार है गर्चा भागों का काम गलाजत से भरा है और डॉक्टर जो है डॉक्टर के मुकाबले में बहुत ही कमतर किरदार है इसके बावजुद भागो का किरदार कारेईन को ज्यादा मुतासिर करता है भागो जिस तरह अपने फर्ज की अदाईगी में मश्गूल रहता है उससे डॉक्टर को भी अमली तहरीक मिलती है जो किसी भी कारी पर अपना चाप छोड़ जाता है भागो को इनसानों से महबत हैं उसके दिल में इनसानों के लिए दर्द है इसलिए प्लेग जैसा महलक मर्ज भी भागो को खौफ जदा नहीं कर सकता भागो की बीवी की मौत हो जाती है फिर भी वहा के मरीजों की बेतकल्फ खिदमात करता है तो इस मरहले में डॉक्टर उससे पूछता है कि क्या उसे मरीजों के साथ रहे कर काम करते हुए डर नहीं लगता भागो जब भागो जवाब देता है कि आदमी को वक्त आने पर ही मौत आती है इसलिए डरने की कोई बात नहीं है म सूरत में उसकी मौत भी वाकि हो सकती थी लेकिन कहानी को जाहरी रखने के लिए भागो का आखरी वक्त तक जिन्दा रहना जरूरी है इसलिए वह जिन्दा रहता है कहानी में इल्मिय की शकल में शकल इस वक्त सामने आती है जब भागो की बीवी की मौत हो जाती है अब कह वज़ा से उसकी वज़ा डॉक्टर का गुरूर और सिले के तवक्य है जबके भागों के किर्दार में किसी भी मन्जिल में यह बात नहीं है बलके सादगी ही उसके किर्दार का जेवर है इस महलेले में कहानी अपने फित्री एक्तिताम को पहुँच जाती है और यह हो गया ए का यह कुशन स्टार्ट हो रहा है मुखत सवलात से यह इनकी शौर्ट टाइप क्यूशन से सबसे पहला सवाल की कामिल इनकलाब के बाद कौन कौन सी तबदिलिया वाके होंगी सबक के हवारे से जवाब दीजिए तो जवाब में लिखा गया है कि कामिल इनकलाब के बारे म तब्दिली आएगी मुक्तलिफ किसम किसमाजी बुराया समाज से खत्म हो जाएगी जैसे चुवा चूट जात पात और फिरका वारियत जैसी बुराया खुद बहुद दूर हो जाएगी ठीक है तो यह हो गया एंसर मतलब कि कामिल इनकलाब के बाद संपूर्ण करामिल के बाद यह सारे परिवर्तन देखने को मिलेंगे समाजिक चुवा चूट जो है जात पात को लेकर भेद वाओ यह सब कुछ खत्म हो जाएगी दूसरा सवाल कि जैप्रकाश नरायन ने बला जहेद शादी के लिए क कई दलायल दिये हैं शादी में तिलक लेने वाले लड़के वाले कहते हैं कि जब तक अपने लड़कों की शादी में तिलक जहेद नहीं लेंगे तो फिर अपनी लड़कियों को तिलक जहेद कहां से देंगे इस सिलसले में जैप्रकाश नरायन लड़के और लड़कियों क ऐक सिkkे के दो पहलू हैं जै प्रकाशनरायम जब जमहुरियत में अमन की बात करते हैं तो कहते हैं हो आम तुकमत अमली कते है की हम प्रम रास्ते को अपनाएं और एंकलाबी का इन अचसार अ अमन पर है अगर आप तशद्द का रास्ता अपनाएंगे तो आपका मुकाबिल चो तशद्द कर सकता है इसलिए अमन वक्त का तकाजा है अगर तशद्द के जोर पर इद्धखाब होगा तो उसके नतीजे में कैसी जमहुरियत सामने आएगी इसलिए बगएर अमन के साले और मजबूत जमहुरिय पर पुर्वन इंकलाब को क्यों तरजी ही देते हैं जवाब में देखे लिखा गया कि जैइ परकाश哎gor पुर्र तशद्द इंकलाब पर पुर्तशद्द इंकलाब की तारीख घुला है कि वо इंकलाब लंभे अर्से के जद्दॉजैद के नतायज्थ हैं नै तर्द पर पाहिद के बुनियाद पर जैप्रिकाशनराय के नजरीया है कि अगर हिंदुत्तान में खुदाना खास्ता पुर्त शद्द इनकलाब आता है तो उसे काफी अर्था लगेगा लेकिन पुरामन इनकलाब पौरन लाया जा सकता है और वह तक्रीबन आ चुका है ठीक है तो यहा की साइंस का बुनियादी उसलिया है जब तक पूरा समाज इनकलाब के लिए जहनी तौर पर तयार नहीं होता है तब तक किसे मुलक के समाज में कोई इनकलाब बर्पा नहीं हो सकता किसी भी समाज में जब ना- säafi और तजादात का वलबा हो जाता है तो उसी किता से इंकलाब की जमीन तैयार होती है जब समाजी मसाइल तकलीफ वह तक पहुंचाते हैं तो आवाम के अंदर बेचैनी पैदा होती है और वो बेचैनी नए इंकलाब को जन्म देती है और जैसा हालात में नुमाया तब्देली लादी है और इंकलाबी तब्देलियों के लिए जमीन तैयार हो चुकी है या तब्देली आने वाली है वरना आज का ये समाजी धाचा तूट कर भिखर जाएगा इंकलाब के साइन्सी उसूलों के मताबिक कोई भी इनकलाब किसी भी इनकलाबी रहनुमा का मरखून मिन्नत नहीं होता है या ना लीनन ने ऐसा कहा है और ना गांधी जी ऐसा कर सके इनकलाब तो समाजी हलात और तारिख की कोग से उबरता है इनकलाबी रहनुमाओं की खुसूसियत यह होती है कि वह वक्त की रफ्तार और नोश्ता दिवार को पहचान लेता है पूर अमन इनकलाब के लिए हमारी कोशिश यह होनी चाहिए कि अपनी पूरी ताकत से अदमे तशद्द की राप ना कर मसाइल के हल की कोशिश करें हमें इसके लिए अपनी जिंदगियों की कुरबानी देनी होगी और इससे बढ़कर जिंदगी की कोई मनजल नहीं हो सकती इनकलाबी खौज के ने ओर के हैसिए इनकलाबीों की है जिन्होंने इनकलाब के लिए अपने आपको वक्त कर दिया पर यह काम आसान नहीं सخت एसार वा कुर्बानी चाहता है आज हमारे मुलक हिंदुस्तान को इसी इसम के इनकलाब की जरूरत है ये हो गया इंसर आगे बढ़ते हैं अगले कोईशन की तरफ अब फिर से यहां से स्टार्ट हो रहा है चेप्टर नमबर 32 का कोईशन सबसे पहला सवाल मुखतस सवालात में क्या आपको इस बात से इतफाक है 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 तो चलिए देखते हैं जरिर नसाब नजब शिकस्त जिन्दा का खाब को ही लीजिए कि पूरी नजब में जोश और जजबे से भरी हुई है यानि कि यहाँ पर शायर का जो तखलुस है जोश और उनका जो शेरी मिजाज है उनमें मुनास्बत है यानकी संबंद है जिस तरह उनका तकलुस है जोश ऎसी तरह उनका जो शायरी होता है न भी जोश और जजबे से भरा हुआ होता है इसी وجہ से उनके तकलुस और उनके शेरी मिजाज में मुनास्बत हैं कि संबंद पाया जाता है इस नजब में अंग्रेजों की गुलामी और मजाहिदीन आजादी की कैदो बंद के खिलाफ एक इनकलाबी आवाज है जिसे उनके जोशीले शायरी मिजाज का इजार होता है जोश खुद भी अपनी शायरी के बारे में फर्माते हैं कि मेरा नारा इनकलाब वो इनकलाब वो इनकलाब है ठीक है चलिए आगे बढ़ते हैं दूसरा प्रशन है कि जिन्दा पर रेशातारी होना जिन्जीरों का तूटना दिवारों के नीचे कैदियों का जमा होकर किस तहरीक का पता दे रही है किस आंदूलन का पता बता रही है तो चलिए देखते हैं जवाब में लिखा गया है कि मस्कूर अबाला शेरी इस्तिलाहाद जिंदा पर रेशतारी होना जन्जीरों का तूटना दिवारों के नीचे कैदियों का जमा होकर आजादी का पर्चम ल एक महिब वतन आजादी के मतवाले कैदो बंद की सावबते जहल रहे थे और अपने जानों की कुर्बानिया दे रहे थे वहीं दूसरी तर शौरा हजरात अपनी वतनी शायरी के जरी आजादी के मतवाले के कुलूब को गर्मा रहे थे तहरीक आजादी की गर्म जोशी का यही मनजर शायर जोश मली अबादी ने जरे निसाब नजम शिकस्ते जिन्दा का खाब में पेश किया है ठीक है आगे बढ़ते हैं तीसरा सवाल है कि जब आजादी के दिवाने परवाने हरकत में आ जाते हैं सुल्ताने वक्त यान की कौम में फिरंग का चेहरा बेनूर क्यों हो जाता है तो चलिए देखते हैं जवाब में लिखा गया है कि जब आजादी के दिवाने परवाने हरकत में आ जाते हैं सुल्टाने वक्त यानि की हुक्मराने अंग्रेज कौम का चेहरा इसलिए बेनूर हो जाता है कि जब आजादी के दिवाने जजबे हरियत से शरसार हो जाते हैं तो वह दुनिया में कोई भी इनकलाब ला सकते हैं और किसी भी जालिंग जाबिर्ज हुक्मरानों की हुकुमत क तख्त पलट कर सकते हैं इनकलाब की आमद तख्ते पलटने की तसाओर से हुक्मरा तब कि के लोग घबराते हैं और उनका चेहरा हुक्मरानी से महरूमी की खौफ से बेनूर हो जाता है यानि किसी वज़़ा से जो है ना अंग्रेज का जो हुक्मरा है जो बादशा है जो बर भारत पर राज कर रहा था जो सुल्तान shais kya-rabra 1-1 हो जाता है क्यूंकि वो जानता है कि लोग जो है कि करते हो जाए और वह फूरा दम लगा दें किसी भी हुकूमत का टख्ता और सकते हैं और कि किसी भी सुल्तान को उचा सकते हैं कभी भी कुछ हो सकता है क्योतौ। शेर दे दिया गया है और इसी की रोशने में आपर सवाल पूचा गया है कि मारेसिया का मानी बताईए तो मारेसिया का मानी होता है काला सांप मुल्क और शमसीर का मतरादिफ बताईए यान कि एक जैसा अर्थ रखने वाला लफज तो मुल्क का मुत्रादिफ होगा वतन यानि कि मुल्क बोलिये वतन बोलिये बात एकी है शम्शीर का मुत्रादिफ होगा सनान यानि कि शम्शीर बोलिये फिर सनान बोलिये बात एकी है या फिर तलवार बोलिए और तीसरा सवाल पुचा गया है कि मिल्लत को जिरो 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 हिस्सा लिया था उनमें हस्त मुहानी के बाद जोश मरियाबादी की शक्षित मेहायत एम है जोश मरियाबादी को इसी पसमन्जर में पेगंबर इनकलाब भी कहा जाता है जोष्ट बन्यादी तोर पर फिक्री लिहाद से इनकलाबी शायर थे और सिंफी लिहाद से नजम के शायर थे उनकी नजमों में अच्छी खासी तादाद ऐसे नजमों की है जिनका शमार वत्मी शायरी में किया जाता है जोश ने अपने इनकलाबी और वतनी नजमों के जरिये मुलक के नौजवानों के अंदर जजबा हुर्यत पैदा करने की कामियाब कोशिश की है तरीक आजादी हिंद को जोश ने शवूर की हालत में अपनी निगाहों से देखा था आजादी के मतवालों को तोपो के दहाने के आगे सीने सप्रों होकर होते देखा है जेलों के मजलुम कैदियों की आह वो बका गर्यवजारी को उन्होंने न सिर्फ यह के देखा था बलकि उन पर दर्द आवाजों को सुना भी था पुरदर्द आवाजों को सुना भी था आखिर शायर ने वह दिन भी देखा जब आजादी की सुबह नमुदार हुई और अंग्रेजों के जिन्दा की दिवारे जमी बूस हो गई और जाली मुझाविर हुकमरा के चेहरे तकबीरों की गूज और इनकलाब जिन्दाबाद के नारे से बेनूर होने लगे इन चेहरों और आखों की बेनूरी दरसल अंग्रेजों की एक सदी तक हिंदुस्तान पर हुकुमत करने के बाद हुकुमत से महरूमी का इजहार था तूटना दीवारों की नीचे कैजियों का जमा होकर आजादी का पर्चम लेहराने की तद्बीरे करना यह सब इस्तलाहात तहरीक एजादी की काम्याबी से हमकिनार होने की अलामत हैं जैसे सीनों में बिजली का तलातुन पैदा होना आखों में शंसीर बेन्याम की चमक आन और उसके नतीजे में हुकमराने वक्त के तौपों के दहाने ठंडे हो जाना तहरीक एजादी को अंग्रेजों ने जिस कदर दबाया उसी कदर तहरीक जोर पकड़ती चली गई और जब जब जबानों और अंगलियों पर तकरीर और तहरीर की पाबंदी लग गई तो एक द तोर पर हिंदुस्तान की तहरीक आजादी का याद दिला रहा है मुक्तसर यह है कि पूरी की पूरी नजम बुलंद बाम होसले पर पुरजोश अंदाज बयान और रगों के खून में तलातुं पैदा करने वाली दिलविला अंगेज तकरीर से लबरेज है ठीक है अब यहा है जोश्मलिया वादी सोरी मिजाज लखन Association इसका यह कोशन है कि रात हसहित शायर से क्या कहती है तो रात हर शायर से यह कहती है कि ए दिल के ऒं पालने वाले और दिल recommend वह कैश्चत वाले शायर अपने गम और वह वहश्चत की कश्मकत से बाहर निकलो और इससे नजात नजात हासिल करो निजात हासिल करने का तरीका यह है कि रात के रात होक्ट शायर कहीוש Colorado को और जिल मलाति कंगों का नजारा करो समान पर तारव का जाल और किसी टूटे हुए सितारों की फुल डड़ी गर्झ के शायर सोब्ठ को आ करता है और खुद रात भी शायर को रुस्वाई वाले अमल करने का दावत देती है यानि कि रात भी जो है ना वो भी शायर को रुस्वाई वाले अमल काम करने का दावत देती है वो कहती है कि चल किसी मेखाने में चलते हैं या फिर तेरे महबूब के काश्याने में चलते हैं अगर वहाँ पर भी मुम्किन नहीं हो तो एदोस चल किसी विराने में चलते हैं ठीक हैं दूसरा सवाल है कि इस नजमे शायर का किरदार कैसा है तो इस नजमे शायर का किरदार एक कल्व मजद्दर की तरह है शायर नामवाफिक सुरत हालत की गिरफ्त में हैं वो अपने गम और अपने वहिशत के सबाब पर महद इशारे से काम लेता है। शायर अपने अंदरूनी गुसे, तिल्मिलाहट, पस्तावे, पेशमानी और परेशानियों की मुक्तलिफ किश्मे तखलिक की हैं। जिनकी जल्वगरी नजम के हर बंद में तेज तंदलब वो लहजे के साथ जिनदा और मतहरक महसूस की जा सकती है। तीसरा सवाल है कि एक महल की यार से निकला पीला महताब, शायर ने या बात क्यूं कई हैं। तो जवाब में लिखा गया है कि शायर ने ये बात इसलिए कई है कि सुरते हाल की संगीनी और नमवाफिक हलात शायर को मजबूर करते हैं वो अपना एहत तोने के ख्याल के साथ वो क्या कर सकता है या करेगा उसके मतालिक वो अपने इरादे का इजहार करता है मुम्किन है कि वो और उसका इरादा एक महल और उसकी आर्ट से निकलने वाले पीले महताब की तरह हो और उसको अपना इरादा मुल्ला के मामा बनिये की किताब मुखलिस की जवानी और बेवा की शबाब की तरफ फीका बेजान बेने साथ और बेत तौकिर नजर आता हो चौथा सवाल कि शायर किन चीज़ों को नोच लेना चाहता है तो शायर मुर्दा चांदतारों को नोच लेना चाहता है वो चांदतारों के तमाम किनारों को नोच लेना चाहता है शायर नामुआफिक हालात के इसकदर शदीद गिरफ्ट में है कि वह एक दो के जिक्र तक मेहदूर नहीं रखना चाहता बिलकि सारे दुनिया के चांदतारों और चमक दमक को नोच लेना चाहता है यह इनकी शायर बेचैन है उसे समझ में नहीं आ रहा है वो क्या करे ठीक है चलिये आगे बढ़ते हैं 5वा सवाल है कि असर हाजिर के चंगेज के साथ वह क्या असलूप करना चाहता है तो शायर मुझूदा दौर के चंगेज के हाथों से उसका हातियार छीन लेना चाहता ए और उसका खंजर तोड़ देना चाहता है उसके ताज़ पर जो चमकता हुआ पत्थर है वह उसे भी तोड़ देना चाहता है शायर कहता है कि इस जालिम औ जाबिर चंगेज के खंजर को तोड़ने की हिमत अगर दूसरों में नहीं है तो मैं ही आगे बढ़कर इस खंज़र को तोड़ देना चाहता हूँ छठा सवाल कि शायर ने खुद को नाशाद वो नकाम क्यूं कहा है या फिर क्यूं बताया है अपने आपको नाशाद वो नकारा क्यूं कहे है तो शायर ने अपने आपको नाशाद और नाकारा इसलिए कहा है कि वो नामवाफिक हलाद से घबराया हुआ है इसलिए इस परिशानियों में वो अपने गमे दिल को वहशते दिल को पुकारता है और कहता है कि शायर के रात की रंगीनि और इन रंगीनियों में नाशाद और नकारा बना हुआ हूँ जिसका नतीज़ा है कि जगमगाती जागती सडकों पे मैं आवारा फिर रहा हूँ साथवा सवाल है कि शायर के दिल में घम और वहिशत क्यों है तो शायर के दिल में घम और वहिशत इसलिए है कि वह नामवाफिक हलाग के थपेडों का शिकार है वह जिस कश्मकश में मुपतला है उससे निजात हासिल कर लेना चाहता है रात की जगमगाती जागती सड़के जिल मिलाते कुमकुमों आसमान पर तारों का जाल और किसे टुटे हुए तारों की फिलड़ी गर्ज के शहर की रात का हर मजहर शायर को मश्ताल कर देता है यही वजह है कि शायर के दिल में गम और वैशत पैदा हो गया है नेक्स्ट कोशन की रात के वक्त शहर के क्या क्या मनजर होते हैं तो रात के वक्त शहर के मनाजर पर रौनक होते हैं और उसके नजारे किसी शक्त की भी जजबात को मतासिर कर सकते हैं और हर कोई अपने दिल की हालात के मुआफिग मताबिक जजबाती रद्यामल का इज़ार क सबस्ब से पहला स shrinking के इसाराना खوبया वाज़त खीजिये यानि कि यहां पर जो नजम आवारा है इसकी खzahlाना है क्वालिटी को बताना है कि आखिछ इस नजमे क्या खुबे है जो कितना पॉपुलर हुआ तो जवाब में देखे लिखा गया है कि जरे नसाब नजम आवारा में मशूर तरक्की पसंद शायर सारूल-हक मिजाज की तखलीक है इस नजमे शायर ने रंगीन रातों की मनाजर को पेश किया है रात की रंगीनी किसी के लिए खुशियों का पेश खेमा हो है तो किसी मजबूर के लिए यही राते मसीबत भी बन जाती है शायर जिस तरह नामवाफिक हालाद से दोचार है उसके लिए रंगीन राते जजबात को मस्ताल करने वाली है शायर इस पिस्म की एक रात के मनाजर को पेश करते हुए अपने जाती तज़रुबे और मुशाहदे पेश किया है शायर बार बार अपने दिल के गम और उसके वहष़त से मुखातिब है वा जिस कश्मकश में मबतला है उससे निजात हासिल कर लेना चाहता है शायर इस सूरते हाल की सख्त गिरफ्ट में है वो अपने गम और अपनी वहशत के एसबाब पर महद इशारे करता है अपने अंधरोनी गुस्ते तिलमलाहट पस्तावे पेश्मानी और अन्होना क्यों के मताबिक शकले ही उसने तखलीक की है यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया है चलिए आगे बढ़ते हैं जिनकी जल्वगिरी नजम के हर बंद में तेज वो तंदलब वो लहजे के सांथ जिन्दा और मतहरिक महसूस की जा सकती है शायर जिसे रुकना और वापस होना पसंद नहीं और जिसने हर मुसीबत से वफा का एहद कर रखा है उसके लिए रात की संगीन सुरते हाल और उसकी तरगीब मजबूर करती है कि वो अपना एहद तोड़ दे मुम्किन है कि उसका इरादा एक महल और उसकी आर्ट से निकलने वाले पीले महताब की तरफ हो और उसको अपना एक इरादा मुला के मामा बने की किताब मफलिस की जवानी और बेवा के शबाब की तरफ फीका बे जान बे बजात और बे तौकीर नजर आता है इरादे की एक मिनट रुक जाएं इरादे की तश्वीर कशी में इवहाम के बावजूद नजम के अगले बंद से उसमें शकले वाजी हो जाती है मुदरन नजाम को मकमल तोर पर खत्म करने और मुफलिसी और उसके मजाहर के साथ ही जावर सुल्टान की खयादत खत्म करने की ताकत और इरादे के इज़़ार के साथ नजम अपने एक्तिताम को पहुंच जाती है और कारी के जहन पर दूर रस और देरपा असर डालती है तो ये हो गया answer आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा चैप्टर नमबर 30, 31, 32 और 33 ये तीनों चैप्टर का हम लोग question answer complete कर लिए